अगले साल के IPL के लिए यानी कि 2022 के IPL सीजन के लिए दो नई टीम्स किस शहर से होंगी और कौन होंगे उनके ओनर्स, उसका ऐलान हो चुका है, अनाउंसमेंट हो चुकी है। ताज dubai में आज ये पूरा प्रोसेस हुआ, बिडिंग प्रोसेस हुआ और विनर रहे इन दो टीमों की बिड्स के लिए rpg sanjiv goenka ग्रुप और CVC प्राइवेट इक्विटी फर्म है CVC, इनके बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन आपको बता दें कि कितने में इन्होंने ये दो टीम्स खरीदी हैं। sanjiv goenka बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, पहले भी IPL टीम के ओनर रह चुके हैं। इन्होंने लखनऊ की टीम खरीदी है, यूपी के कैपिटल लखनऊ की टीम खरीदी है 7,090 करोड़ रुपए में। और वहीं अहमदाबाद के लिए, अहमदाबाद की एक टीम पहले भी रह चुकी है और अहमदाबाद के लिए 5,166 करोड़ रुपए की बिड लगाई थी CVC कैपिटल ने। ये एक प्राइवेट इक्विटी फंड फर्म है। और अब देखिए BCCI एक्सपेक्ट कर रही थी कि 10,000 करोड़ रुपए कम, कम से कम कमाई हो जाएगी, लेकिन इनके पास 12,000 से ज़्यादा, 12,500 करोड़ से ज़्यादा की कमाई हो गई है। BCCI की चांदी चांदी हो गई है इस बिडिंग प्रोसेस के बाद से। आपको बता दें 74 मैच होंगे, क्योंकि अब देखिए दो और नई टीम्स आएंगी, अभी तक 8 टीमें थी, 10 टीम हो जाएंगी। 2011 में भी हमने देखा था दो टीमें थी, पुणे वॉरियर्स थे और कोची थी। 2016-17 में हमें दो टीम्स थी जब चेन्नई और राजस्थान रॉयल्स बैन कर दिए गए थे। एक बार फिर से हमें 10 टीमें देखने को मिलेंगी और ऐसे में 74 मैचेस खेले जाएंगे इस पूरे IPL में जो आने वाला IPL सीजन है, IPL season 15। और आपको बता दें दो ग्रुप होंगे पांच-पांच टीमों के। ये जो सारी टीमें हैं, 10 टीमें हैं, ये हाफ में डिवाइड होंगी, दो ग्रुप होंगे और सभी जो टीमें हैं अपने ग्रुप में पहले तो एक साथ सबके साथ एक-एक मैच खेलेंगी, कम से कम ट्वाइस या यूं कहें दो बार एक दूसरे को फेस करेंगी। और साथ ही साथ एक टाइम आएगा जब वो दूसरे ग्रुप से भी जो टीम्स है उनसे एक एक बार खेलेगी और कोई एक टीम होगी उस दूसरे ग्रुप से जिसको वो कम से कम दो बार फेस करेगी। तो ऐसे में कम से कम एक जो टीम है वो एटलीस्ट 14 मैचेस खेलेगी। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है कि अगर बायो बबल की स्थिति खुदा ना खास्ता रहे, कोरोना अगर बाहर कोरोना निकल ही जाए तब तक तो अच्छा रहेगा, लेकिन अगर उस टाइम तक भी ये सब कंटिन्यू रहते हैं रिस्ट्रिक्शंस तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, काफ़ी दिक्कत हो सकती है खिलाड़ियों को। पर देखिए हमने देखा किस तरह से शो मस्ट गो ऑन वाली जो फॉर्मूला है वो BCCI ने अपनाया है, IPL को सक्सेसफुली कंडक्ट कराया है जब से कोरोना आउटब्रेक हुआ है। दो सीजन हो चुके हैं कोरोना के बाद से और इस बार भी BCCI पूरी तरह से इस बा, बात का विश्वास कर रख रहा है कि जो दो नई टीम्स आएंगी उसके साथ जो ये और भी बड़ी हो जाएगी पूरी विंडो, IPL और भी बड़ा हो जाएगा और बहुत इंटरेस्टिंग होगा ऑक्शन, जो कि दो नई टीमें आएंगी, प्लेयर्स जो है वो सब अलग अलग बिडिंग होगी, जो प्रोसेस होगी, टीम्स चेंज होंगी, धोनी की बात भी हमने पिछले बार आपको बताई थी किस तरह से उन्होंने कहा था कि वो हो सकता है सीएसके के कलर्स में या जर्सी में दिखे, लेकिन किस रोल में हो पता नहीं, जो कि अगले साल नया फॉर्मेट होगा या एक तरह से कहेंगे नया सिस्टम बन जाएगा दो नई टीम्स के आने के बाद से। आपको बता दें छह सेंटर्स थे यहाँ पर, ऑप्शन दिए गए थे, विकल्प के दिए गए थे तमाम जितने भी बिडर्स थे। आपको बता दें अडानी ग्रुप भी था, खबरें ये भी आई थी कि रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण का भी ग्रुप था। मैनचेस्टर वाले जो हमने आपको बताया था ग्लेजर फैमिली, वो भी हैं, ग्लेजर फैमिली ने भी बिड लगाई थी। बहुत बड़े बड़े ग्रुप्स ने, कोटा ग्रुप ने भी यहाँ पर बिडिंग की थी, लेकिन अंत में जीत हुई rpg sanjiv goenka ग्रुप और CVC इक्विटी फंड फर्म ने फर्म की। और आपको बता दें रीति स्पोर्ट्स, जो कि अगर आपको याद हो या फिर नहीं भी पता है तो आपको बता देते हैं, धोनी के जो मैनेजर हैं अरुण पांडे, उन वो उसके प्रमोटर हैं, रीति स्पोर्ट्स के प्रमोटर हैं अरुण पांडे, जो कि धोनी के मैनेजर रहे हैं। उन्होंने भी बिड किया था कटक के लिए, कटक सिटी की टीम के लिए बिड सबमिट की थी, लेकिन वो रिजेक्ट हो गई थी। आई थिंक अगर मैं गलत नहीं हूं तो कि शायद लेट सबमिशन की वजह से वो रिजेक्ट हो गई थी। सेंटर्स की हम बात कर रहे थे, कौन कौन से शहर थे बतौर ऑप्शन, तो अहमदाबाद, लखनऊ, कटक, धर्मशाला, गुवाहाटी और इंदौर, ये जो क्या कहते हैं छह कम से कम सेंटर्स थे जो अवेलेबल थे बिडिंग के लिए। लेकिन लखनऊ की टीम, देखिए लखनऊ की टीम मुझे लगता है बहुत लंबे वक्त से लोग चाह रहे थे, क्योंकि यूपी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला स्टेट है उत्तर प्रदेश, और वहाँ से अभी तक एक भी IPL टीम देखने को नहीं मिली है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा लखनऊ के लिए। वही माना जा रहा है कि अटल बिहारी स्टेडियम जो है वो होम ग्राउंड होगा। वहीं अहमदाबाद के लिए तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है ये, जो सबसे बड़ा स्टेडियम है क्रिकेट का। तो और ऐसे में अहमदाबाद और इन सब में ये जो इंक्लूड हो जाएंगे तो बहुत एक इंटरेस्टिंग कॉम्पिटिशन हो जाएगा। आपको बता दें CVC जो है इसका रिपोर्टेडली खबरों की माने तो इसका जो हेडक्वार्टर्स है वो लग्जमबर्ग में है, और इसने पहले ला लीगा में भी इन्वेस्ट किया है। और इस ग्रुप के बारे में काफ़ी कुछ अभी जानकारी आ रही है। एक फॉर्मूला वन की भी ये टीम्स पहले भी खरीद चुके हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा अगले मैच, अगला सीजन देखना। आपको बता दें आठ टीम्स में ही इतना कड़ा कंपटीशन हमें देखने को मिला है, कई उलटफेर देखने को मिले हैं। और अगले साल लखनऊ और अहमदाबाद के आ जाने से ये जो पूरा IPL है वो और भी ज़्यादा ओपन हो जाएगा और भी ज़्यादा कंपेटिटिव हो जाएगा। इस ग्रुप और ड्राफ्ट्स और किस तरह का ऑक्शन रहेगा, क्या रिटेंशन पॉलिसी होगी, इस सब को लेकर जो जो अपडेट्स आएंगी वो सब हम आप तक पहुंचाएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ सिर्फ न्यूज़ तक पर।